नमस्कार, आप सभी का स्वागत आज के सत्र में। आज है दिनांक 6 June 2023 और हम पुनः उपस्थित हैं The Hindu Analysis के साथ, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाते हैं, चाहे आप वन डे एग्जाम से लेकर के UPSC तक की तैयारी करते हो। तो पहला टॉपिक देखो ट्रेजिक ट्रैक है और दूसरा है a word of advice to Delhi police. देखो पहला टॉपिक है रेल दुर्घटना, काफ़ी हृदय विदारक रेल दुर्घटना देखने को मिली है। मृतकों के प्रति हम सबकी संवेदनाएँ हैं, उनके परिजनों के प्रति। और दूसरी बात कि पहलवानों के साथ जो दिल्ली पुलिस का बर्ताव है या दिल्ली पुलिस ने जो एक्शन लिया, पहलवानों का धरना, उस सबको लेकर चर्चा है दूसरे टॉपिक में। तो पहले हम ट्रेजिक ट्रैक से शुरुआत करते हैं। वर्ड बाय वर्ड एनालिसिस आपको यहाँ पर मिलेगा। अगर आपको जानना है कि मूल कारण कि एक्सीडेंट क्यों हुए, आखिर क्या-क्या बातें हैं, तो आपको चैनल पर इसके रिगार्डिंग वीडियो आपको मिल जाएगा, उसमें डिफाइन किया गया है, बताया गया है, तो आप उसे जाकर देख सकते हैं। चलो तो ट्रेजिक ट्रैक देखो यहाँ पर। और दूसरी बात कि आ, मैं डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दूंगा ताकि आप उसे देख सकें। देखो ट्रेजिक ट्रैक जो है कि आ, जो ट्रेजिक ट्रैक का यहाँ पे मीनिंग अर्थ इसलिए दिया गया है, इसका हेडिंग इसलिए दिया गया है कि यहाँ पे देखो रेखांकित कर रहा है कि पटरियाँ मौत वाली पटरियाँ एक तरह से साबित हुई, जिस प्रकार से घटनाएं हुई, विभत्स घटना, बहुत ही एक तरह से दर्दनाक घटना, तीन ट्रेनों का आपस में टकरा जाना कोई सामान्य सी बात नहीं है, बहुत ही बड़ी बात हो जाती है। The railway must not lose focus on safety as it expands its services. देखो सबसे बड़ी बात है जो आपको जाननी चाहिए, बिल्कुल लास्ट तक सेशन बने रहो, बता रहा हूँ वर्ड बाय वर्ड बता रहा हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा। देखो रेलवे अपना अपनी सर्विसेज को एक्सपेंड कर रही है, अपनी सेवाओं को विस्तार दे रही है। वंदे भारत ट्रेनें चल रही हैं, हाई स्पीड ट्रेनें चलाने का प्रस्ताव है, कई जगहों पर नए नए ट्रैक बन रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात होती है सुरक्षा की। सुरक्षा की हम अनदेखी नहीं कर सकते। हाँ, बड़े परियोजनाओं पर ध्यान देने की आवश्यकता है, हम ध्यान दें, लेकिन सुरक्षा सबसे बड़ी बात होती है। वही यहाँ पर कहा गया है कि रेलवे को सुरक्षा पर से अपना ध्यान नहीं हटाना चाहिए, है ना। आप सेवाओं का रेलवे विस्तार करे, लेकिन सुरक्षाओं पर से ध्यान नहीं हटना चाहिए। The rail accident in Balasore in Odisha on June two. देखो जून दो की कोई घटना घटित हुई जिसमें कि तीन ट्रेनों का कोलिजन हुआ, मतलब टकराव हुआ, ठीक है, आमना सामना हो गया। तो उसमें ये है कि तीन ट्रेनें टकरा गई आपस में। तो इसमें दूसरा ये है, देखो is a tragic reminder of the challenges that India faces in modernizing and expanding in its rail services. ये बिल्कुल देखो ये कोई आम घटना नहीं है, और ये घटना ये भी है कि एक तरह से हमें चेतावनी है, दुखदाई चेतावनी है हमारे लिए कि जो चुनौतियां हमारे सामने हैं, भारत के सामने हैं, जिस प्रकार से भारत अपनी रेलवे सेवाओं का विस्तार कर रहा है और उस, उसी बीच में ये घटना हो गई, तो ये चुनौती की तरह हमारे सामने है कि हम कैसे इन घटनाओं से बचें, है ना, ये इसकी पुनरावृत्ति ना हो, आखिर क्या कमी रह गई हमारे एंड में। At least two seventy people, five people were killed. देखो दो सौ पचहत्तर लोग मारे गए और नौ सौ से ज़्यादा लोग घायल हुए, ठीक है। जब जो शालीमार जो है ट्रेन का, देखो तीन ट्रेनें कोलाइड की थी ना, तीन ट्रेन टकराई थी, शालीमार चेन्नई कोरोमंडल एक्सप्रेस और दूसरा था यशवंत हावड़ा एक्सप्रेस और और एक फ्रेट ट्रेन था, मतलब मालगाड़ी, है ना। तो तीन ट्रेनें टकराई थी, है ना।
और बिल्कुल 127 या 130 ऐसा ही कुछ स्पीड था इसका जो कोरोमंडल एक्सप्रेस एक्सप्रेस का, ये उस स्पीड से टकराई थी मालगाड़ी से। और उसी समय, ठीक उसी समय एक और ट्रेन जो कि हावड़ा एक्सप्रेस है गुजर रही थी, जब ये टकराई उससे मालगाड़ी से तो इसके जो डिब्बे हैं पटरी पर से उतरे और वो डिब्बे जो हैं वो जाकर टकरा गए हावड़ा एक्सप्रेस से, जो उसी समय उसी स्टेशन पर से जा रही थी। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि लूप लाइन में गाड़ी 127-130 की स्पीड से एंटर करती है और मालगाड़ी को टक्कर ज़बरदस्त मारती है, तो सिग्नलिंग सिस्टम में फेल्योर है या छेड़छाड़ है, जो भी है वो तो पता चल ही जाएगा, सीबीआई जांच कर ही रही है। लेकिन सबसे बड़ी बात है ये घटना हुई क्यों, ठीक है। ये जो है, जो अपने पिछले दो दशक की बात करूँ, टू, टू डिकेट्स की बात करूँ, सबसे भयावह रेलवे एक्सीडेंट है, रेल एक्सीडेंट है यह। But an accident of this kind had been foretold as recently as February this year when a collision between two trains were averted at um, Hosadurga uh, Road Station in the uh, Birur Chikjajur section of the Mysuru Division Railways, thanks only to the alert loco pilot and the moderate speed of the train which could be brought to a stop. देखो ऐसा ही एक घटना हुआ, ठीक है। तो इस घटना में ये हुआ कि जो फरवरी की घटना है, तो मैसूरू डिवीज़न का एक वो है बिरूर चिकजाजुरू खंड है, उसमें होसदुर्गा रोड स्टेशन पर दो ट्रेनें टकराने से बची, ठीक है। यहाँ पर देखो स्टेशन का नाम मेंशन है, होसदुर्गा रोड स्टेशन है, तो उस पर दो ट्रेनें जो हैं टकराने से बाल बाल बची। क्यों बची? उसमें ये है कि दोनों जो उसके थे, ट्रेन की रफ्तार ज़्यादा नहीं थी, पहली बात। दूसरी बात कि लोको पायलट बिल्कुल ही एक तरह से चौकन्ना था और उसकी वजह से ट्रेन की ये टकराव की घटना रोकी जा सकी, ठीक है। अब ट्रेन देखो निर्धारित पटरी छोड़कर दूसरी पर चली गई, ठीक है। गर उसके बाद आप देखो इसमें ये बताया गया वर्तमान जो घटना है कि अपनी पटरी छोड़ के बे, बेपटरी हो गई। उसके बाद फिर बताया गया कि ये सिग्नलिंग सिस्टम में प्रॉब्लम आई, उसकी वजह से हुआ। और डेंजरस ह्यूमन और इंटरफेरेंस है, जो मानवीय हस्तक्षेप की भी संभावना बताई गई है, इंटरवेंशन उसकी वजह से हुआ। तो फरवरी में जैसी घटना देखी गई कि लोको पायलट ने सूझबूझ से और ट्रेन की स्पीड भी कम थी तो दो ट्रेनों की घटनाओं को टकराने की घटना को बचा लिया था, नहीं होने दिया था। लेकिन यहाँ पर 127-30 की स्पीड से ट्रेन चल रही थी, काफ़ी तेज़ से ट्रेन चल रही थी और उसे बिल्कुल लूप लाइन में उसी स्पीड से ट्रेन ने एंटर कर लिया और जब तक ड्राइवर कुछ कर पाता तब तक ट्रेन टकरा गई होगी, ठीक है। तो बिल्कुल आप इस पर एक विस्तृत बताया गया है, इमेज वाइज हमने समझाया है इसको कि किस प्रकार ये घटना हुई, तो आप उसको इस पर वीडियो में देख सकते हैं। ये वीडियो आ, कल अपलोड किया गया है, ठीक है, आप जाकर देख सकते हैं। An official record of that incident called for immediate corrective actions to rectify the system faults and also sensitizing the staff for not venturing into shortcuts. सबसे बड़ी बात यहाँ पर है कि देखो आ, यहाँ पर जेल उस घटना का आधिकारिक रिकॉर्ड की बात करें तो उसमें सिस्टम की गड़बड़ियाँ ठीक करने और शॉर्टकट नहीं अपनाने के लिए कर्मियों को जागरूक करने के वास्ते है ना, तुरंत एक तरह से ना ए, उसे क्या कहते हैं, सुधारा, सुधार को लेकर कदम उठाने की बात की गई थी, करेक्टिव एक्शंस की बात की गई थी, सुधारात्मक कदम उठाने की बात की गई थी। It now appears in a preliminary inquiry followed the same disastrous sequence of mechanical failures and human errors. दूसरी बात यह है, अभी देखो प्राथमिक जो जांच हुई है इस घटना की, इसमें बिल्कुल पता चल रहा है कि बालासोर हादसे में कुछ टेक्निकल गड़बड़ियां हैं, मैकेनिकल गड़बड़ियां हुई और मानवीय त्रुटियां हुई, ह्यूमन एरर्स, उसी के कारण ये विनाशकारी घटना देखने को मिली, ठीक है, जिससे कि इतने बड़े स्तर पर लोग प्रभावित हुए। तो निसंदेह Indian Railway carries nearly 15 million passengers every day now compared to the peak of 23 million a day the year before the COVID-19 pandemic. देखो वर्तमान में देखो भारतीय रेलवे करीब 15 मिलियन पैसेंजर्स को डेली उसको कैरी करती है। 15 मिलियन पैसेंजर डेली इससे यात्रा करते हैं। 1 मिलियन 10 लाख होता है, तो 15 मिलियन मतलब 15 मल्टीप्लाइड बाय 10, 150 लाख, 150 लाख यात्री इससे डेली यात्रा करते हैं। और दूसरी बात आप देखो, इसे कोविड से पहले वही आंकड़ा 23 मिलियन पर था, 230 लाख पर था, फिर भी आंकड़ा बहुत ज़्यादा है। इतने लोग यात्रा करते हैं तो सुरक्षा की जिम्मेदारी तो रेलवे की बनती ही है। इंडिया हैज एन एम्बिशस, ठीक है, अब देखो भारत की हम बात करते हैं तो India has an ambi India has an ambitious, देखो भारत का जो है ना एक तरह से एम्बिशस प्लान है भारत का, ठीक है, to improve its rail infrastructure, की रेल इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जाए, बढ़ाया जाए, ठीक है, ये देश के हित में ही है, हमें भी एक तरह से अच्छी बुनियादी सुविधाएं मिलेंगी, रेलवे की बुनियादी सुविधाएं मिलेंगी। एंड द ईयर 2023, हम नेक्स्ट सेंटेंस को पूरा कर लेते हैं नेक्स्ट स्लाइड को देख करके। 23-24, 2.4 lakh crore has been allocated for capital expenditure. देखो 2023-24 के लिए ना देखा जाए तो 2.5 लाख करोड़ है ना, 2.4 लाख करोड़ मतलब 2.5 लाख करोड़ के आसपास एलोकेट किए गए हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए। Accidents per million train kilometre have fallen over the last decade, but poor maintenance of tracks and the rolling stock and overstretched staffs are problems that the railway, um, that the railways can no longer camouflage with glitzy facades. सबसे बढ़िया बात यहाँ पर देखो, एक्सीडेंट जो है ना पर मिलियन ट्रेन क्या है, पर मिलियन ट्रेन किलोमीटर कम हुआ है एक्सीडेंट, है ना, लास्ट डिकेड में एक्सीडेंट्स वैसे कम देखने को मिले हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है ट्रैक का पुअर मेंटेनेंस, सही से मेंटेनेंस नहीं हो पाना, और rolling stock and over stretch staff, है ना, स्टाफ की जो बात कर रहे हैं ना कि एक तरह से स्टाफ के सामने समस्या ये है कि स्टाफ भी उस हिसाब से काम नहीं कर पाते हैं, ठीक है, काम का बोझ भी रहता है, ठीक है, और जो पटरियों का सही से दबाव है ना, सही से मतलब रख रखाव जो है ख़राब रख रखाव होता है, और जो स्टाफ है वो काम के प्रेशर काफ़ी ज़्यादा है, तो उस सबको लेकर क्या होता है सही से काम नहीं हो पाता। ऐसी समस्याएं हैं जो रेलवे की, भाई रेलवे को आप कितना भी उस प्रकार से आप लाइटिंग दे दो, ठीक है, एक तरह से आप दिखा दो कि रेलवे काफ़ी अच्छे से एक्सपेंड कर रही है, लेकिन आप इन समस्याओं को नहीं छुपा सकते, ये आपकी समस्याएं हैं, आपको माननी पड़ेंगी। Safety measures including anti collision systems are expanding. देखो एंटी कॉलिजन सिस्टम जो है कि टकराव से बचाने वाला सिस्टम जो है वो बढ़ रहा है, है ना, हम उसको अपना रहे हैं हर एक जगह, but evidently not an adequate space.
लेकिन सबसे बड़ी बात है उसकी गति काफ़ी ज़्यादा नहीं है। चलो ठीक है, हम कर रहे हैं इसको, कवच सिस्टम को ला रहे हैं कि हम भाई ट्रेनें टकराए नहीं, लेकिन आपको हर एक जगह उसको इंप्लीमेंट करना होगा, जल्दी से करना होगा, लेट नहीं होना हमें। 2021 की बात करें, prime minister announced, prime minister ने अनाउंस किया कि 75 new semi high speed train चलेंगी, Vande Bharat would be started over 75 weeks. 75 weeks में 75 नई सेमी हाई स्पीड ट्रेन जो हैं वो लेवल्ड होंगी, ठीक है, वंदे भारत, ठीक है। And several have been started already, और कई सारे पहले ही स्टार्ट हो चुकी हैं, कई सारी चल रही हैं, ठीक है। ये वंदे भारत स्टार्ट हो गई है, सेमी हाई स्पीड ट्रेन को वंदे भारत कहते हैं, ठीक है, तो स्टार्ट हो चुकी हैं। There has been attention on passenger amenities also, but nothing can be more important than safety. देखो आप सुविधाओं के लिए, मतलब पैसेंजर के एमिनिटीज़ के लिए है ना, कि पैसेंजर के सुविधाओं के लिए आप एक तरह से आप दो ध्यान दो, ठीक है, यात्री सुविधा का ध्यान दो, ध्यान दिया गया है, अटेंशन दिया गया है, उस पर ध्यान दिया गया है, लेकिन also but nothing can be more important than safety, लेकिन सेफ्टी से ज़्यादा कुछ भी महत्वपूर्ण नहीं हो सकता, सुरक्षा सबसे महत्वपूर्ण है। एक्सीडेंट इन बालासोर, बालासोर में जो घटना है, दुखद घटना है, should prompt India railway development plans on to the right track. देखो इससे एक सीख लेते हुए भारत के जो रेलवे विकास के प्लान है वो बिल्कुल सही ट्रैक पर आने चाहिए। Speed should be strive for but safety is paramount. Speed पर हमें ध्यान देना है, है ना, ज़्यादा बढ़ाएं, तेज़ गति से लोगों को घर पर गंतव्य पर पहुंचाएं, लेकिन सेफ्टी जो है क्या है वो पैरामाउंट है, है ना, सेफ्टी जो है वो सर्व-, सर्वोपरि है। पैरामाउंट को हिंदी में क्या बोलते हैं, याद रखना आप सभी, सर्वोपरि बोलते हैं। Sabotage is not ruled, ruled out. देखो सबोटाज से एक तरह से आ, मतलब, आ, इनकार नहीं किया गया है, ठीक है, मतलब इधर से तोड़फोड़ या कुछ ऐसा छेड़छाड़ की आशंका को खारिज नहीं किया गया है इन बालासोर एक्सीडेंट, बालासोर की घटना में। Which will be probed by the Central Bureau of Investigation, जिसकी जांच Central Bureau of Investigation CBI करेगी, केंद्रीय जांच ब्यूरो करेगी। More important will be the corrective measure, सबसे महत्वपूर्ण जो बात है वो क्या है, सुधारात्मक उपाय हैं जो कि रेलवे द्वारा किए जाने हैं at operational and planning levels, जो कि ऑपरेशनल संचालन और योजना के स्तर पर किए जाने चाहिए। It will have to find more resources to modernise and rationalise its priorities. Railway को ज़्यादा रिसोर्सेज की, ज़्यादा संसाधनों की आवश्यकता होगी ताकि वो अपने जो प्राथमिकताएं हैं, ठीक है, अपनी प्राथमिकताओं को आधुनिक बनाए और एक तरह से औचित्य, औचित्यपूर्ण बनाए। देखो संसाधनों की जहाँ तक बात है तो संसाधन आप पूछोगे सर संसाधन क्या है, रिसोर्सेज क्या हैं, तो रिसोर्सेज जो हैं, जैसे मान लो किसी कंपनी में 10 लोग काम करते हैं तो वो 10 लोग रिसोर्सेज ही कहलाएंगे कंपनी के लिए। तो कंपनी के एम्प्लॉय जो हैं, रेलवे के जो एम्प्लॉय हैं वो भी रेलवे के एक तरह से रिसोर्सेज ही हुए, ठीक है। और रेलवे के पास जो संसाधन हैं, जैसे रिसोर्सेज में इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे है, मान लो ट्रैक है या फिर रेलवे स्टेशन का डेवलपमेंट है या फिर सुरक्षा पर ध्यान देना है, ये सब भी है ना, उसके लिए जो सुविधाएं हैं ये सभी रिसोर्सेज के तहत ही आती हैं। तो इस सब से रेलवे क्या है, अपनी कुशलता में वृद्धि करे और एक तरह से नागरिकों के लिए जो एक तरह से जो यात्रा करते हैं, जो उसके यात्री हैं, रेलवे पैसेंजर्स हैं, उसकी सुरक्षा के लिए उचितपूर्ण, औचित्यपूर्ण, तर्कपूर्ण कदम उठाए, ठीक है। तो सुविधाएं भी चाहिए लेकिन सुरक्षा से कोई समझौता नहीं होना चाहिए।
तो आज के टॉपिक में इस पर चर्चा की गई है फर्स्ट टॉपिक में। आशा है कि आप सभी को समझ में आया होगा। और वैसे आपको इस एक्सीडेंट के बारे में डिटेल में जानना हो तो इस पर वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है चैनल पर, आप देख सकते हैं। दूसरा है a word of advice to the Delhi police. देखो दिल्ली पुलिस के लिए वर्ड ऑफ एडवाइस क्या है, सलाह क्या है। देखो हाल ही में पहलवानों का एक धरना प्रदर्शन काफ़ी दिनों तक देखने को मिला। जब प्रधानमंत्री नए संसद भवन का उद्घाटन कर रहे थे उस समय दिल्ली पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया पहलवानों पर। तो एक तरह से काफ़ी ये चर्चा वाला विषय रहा है। हालांकि आ देखो राजनीतिक स्तरों पर कुछ ज़्यादा चर्चे इसके नहीं देखे गए। हाँ, कुछ नेताओं ने इसकी, इसके लिए आवाज़ उठाया, लेकिन फिर भी दिल्ली पुलिस के लिए क्या एडवाइस है, क्या है इसमें। हालांकि आपको पता होगा कि कुछ रेसलर्स हैं जिन्होंने भारतीय रेलवे में अपनी रेलवे में अपनी ड्यूटी ज्वाइन कर ली है। वह जो गृह मंत्री हैं, माननीय गृह मंत्री अमित शाह से उनकी मीटिंग हुई थी, बैठक हुई थी, उसके बाद उन्होंने अपने रेलवे में ड्यूटी ज्वाइन कर ली है, वो वहाँ से हट गए हैं। और हाल ही में आज ही न्यूज़पेपर में ये समाचार आया कि एक नाबालिग ने जिन्होंने कि बृजभूषण पर आरोप लगाया था, बृजभूषण सिंह पर, उसने आरोप वापस ले लिया है अपना, ठीक है। तो जो भी है, ये हम यहाँ देखते हैं कि हमारे लिए यहाँ पर क्या है। तो मैं थोड़ा सा इसको जूम करता हूँ आपके लिए, ठीक है, ताकि आपको यहाँ पर दिख सके साफ साफ क्या क्या यहाँ पर है। आप यहाँ लेफ्ट साइड से देखो, the protest by India's medal winning wrestlers. देखो भारत के जो मेडल विनिंग, मेडल जीतने वाले जो पहलवान हैं उनके द्वारा जो प्रदर्शन की घटनाएं देखी गई हैं जंतर मंतर पर या खाप पंचायत या बुलाई गई है, सब जो भी है, has been news for long, ये समाचार में काफ़ी लंबे समय से रहे हैं। Two cases of sexual harassments, यौन उत्पीड़न के, सेक्सुअल हैरेसमेंट्स के दो केसेज जो हैं वो reportedly registered on April twenty eight twenty three दो हज़ार तेईस, अप्रैल दो हज़ार, अप्रैल अट्ठाईस दो हज़ार तेईस को दो केसेज रजिस्टर्ड किए गए, ठीक है, सेक्सुअल हैरेसमेंट के, और दिल्ली पुलिस के द्वारा। किसके अगेंस्ट? तो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के जो प्रेसिडेंट हैं बृजभूषण सिंह, उनके अगेंस्ट, ठीक है। और बृजभूषण सिंह जो है अभी वर्तमान में बीजेपी के एमपी भी हैं, ठीक है। हालांकि अतीत में इनका कुछ पार्टियों से और भी संबंध रहा है, है ना, अभी वर्तमान में बीजेपी के साथ जुड़े हुए हैं। After the intervention of the Supreme Court of India, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जो बृजभूषण सिंह पर जो एफआईआर दर्ज किए गए, है ना, जो डब्ल्यू एफ आई के जो चेयर प्रेसिडेंट हैं उन पर जो एफआईआर दर्ज की गई वो सुप्रीम कोर्ट के हस्तक्षेप के बाद ही संभव हो पाया, ठीक है, based on a petition filed by few wrestlers, जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट में कुछ रेसलर्स ने, कुछ पहलवानों ने याचिका डाली थी, तब सुप्रीम कोर्ट ने हस्तक्षेप किया, तब एफआईआर दर्ज हुई उन पर दिल्ली पुलिस के द्वारा। The cases were under the protection of children from sexual offences POCSO act. देखो एक पोक्सो एक्ट है, आ, मतलब बच्चों को यौन हमलों से बचाने के लिए protection of children from sexual offences act, POCSO act, आप पढ़ना इसके बारे में, ठीक है। तो उसके, उसके अंदर, ठीक है, मामले दर्ज किए गए और रिलेवेंट जो सेक्शंस हैं आईपीसी के तहत, आईपीसी मतलब भारतीय दंड संहिता, उसके तहत जो प्रासंगिक जो धाराएं हैं उसके तहत मामले उन पर दर्ज किए गए। तो देखो सबसे बड़ी बात है कि जो वर्तमान में घटनाक्रम है, दिल्ली पुलिस ने जिस प्रकार से, देखो दिल्ली पुलिस तो साफ है कि सक्रियता उस स्तर की नहीं दिखाई है ना, तो कुछ सवाल दिल्ली पुलिस पर भी उठे, ठीक है। तो ये सब कुछ बातें हैं जो आपको जाननी चाहिए, तो आप इसे पढ़ें। देखो एक टॉपिक का तो मैंने आपको वर्ड बाय वर्ड एनालिसिस बता दिया पहले टॉपिक का, दूसरे टॉपिक का भी हल्का सा आपको सारांश मैंने बता दिया है, ठीक है। आप इसे जाएँ अपने घर पर, आप इसे पढ़ें इसे, ठीक है। पीडीएफ के माध्यम से आप अगर आप समाचार पत्र मंगाते हैं या The Hindu की साइट पर जाएँ, आप इसे पढ़ें, समझने का प्रयास करें। हाँ, अगर कोई समस्या आती है, कुछ आप उसमें कुछ आपको लगता है ऐसा कि आप नहीं समझ पा रहे हैं, तो यहाँ पर कमेंट सेक्शन में हमें अवश्य बताएं, हम उसका समाधान जरूर करेंगे। तो कल फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, कुछ नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आ, हमें आज्ञा दीजिए, है ना। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, अपने पेरेंट्स का ध्यान रखिए। तो कल मिलते हैं नए सेशन में, तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए और कहिए नमस्कार, थैंक यू।